अस्सलाम वालेकुम welcome to shaheens cooking. और आज हम बना रहे हैं CHANA CURRY। ये मोस्टली रमज़ान में ही बनता है, तो देखते हैं इसकी रेसिपी। उसके लिए हमें चाहिए बॉइल्ड दो आलू और ढाई सौ ग्राम चने, बॉईल किया हुआ ये। ये है अदरक, जीरा और हरी मिर्ची का पेस्ट, थोड़ा गाढ़ा है। अब तेल गरम करेंगे एक चम्मच। तेल गरम करने के बाद इसमें डालेंगे आधा चम्मच, ज़्यादा से ज़्यादा एक चम्मच बेसन। एक चम्मच बेसन डालेंगे तो थोड़ा और टेस्ट आएगा। वैसे आधा चम्मच काफ़ी है। इसको रोस्ट करेंगे अच्छे से, जलाना नहीं है, सिर्फ हल्के से लो फ्लेम पे रोस्ट करना है। फिर हरा मसाला डालेंगे, अदरक, मिर्ची और जीरा का हरा मसाला। इसको अच्छे से पकाएंगे, जलाना नहीं है, बहुत ही स्लो आंच पे पकाना। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच हल्दी, थोड़ा सा पानी ताकि मसाला ना जल जाए, और थोड़ा सा नमक। बहुत ही स्लो आंच पे पकाना क्योंकि बेसन है, जल्दी जल जाएगा। इसको अच्छे से दो तीन मिनट तक कुक करना है। उसके बाद डालेंगे हम चना और आलू, वो अच्छे से मिलाएंगे, पूरे मसाले में मिक्स कर लेंगे पहले मीडियम आंच पे। ये है एक कप इमली का पानी है, मैंने इमली निकाली है इसमें से, सिर्फ पानी रखा है। एक कप इमली का पानी डालेंगे और इसको अच्छे से पूरा मिक्स करेंगे। इमली भिगा के रखो एक कप, और उसका पानी निकल ही जाएगा, उसमें पानी में भिगाओगे तो। और इसको बॉईल होने देना है अच्छे से। ये कढ़ी है तो हम थोड़ा ज़्यादा पानी डालेंगे। इसको फिर बॉईल होने देंगे और बस रेडी है। अब इस गार्निशिंग के लिए मैंने यहाँ पे लिया है कोतमीर, मतलब धनिया, टमाटर, प्याज और हरी मिर्ची। आप अपने हिसाब से गार्निशिंग कर लीजिए, आपको क्या पसंद है क्या नहीं। इसमें से जो चाहिए वो ले डाल दें। बस चना मसाला रेडी है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई। प्लीज़ घर पे ट्राई करो, कमेंट्स में बताओ कैसा बना है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe. अल्लाह हाफिज़।